हाई अप्रीवन नमस्कार कैसे हाप सभी मैं हर्विर सिंग एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने स्टड़ी चैनल स्टड़ी 24 ओफिसियल में तो आज के इस वीडियो में हम काफी इंपोरेंट टॉपिक के उपर डिस्केशन करने वाले जैसा अपनी टाइटल और थमनेल में देखा है उसी के बारे में बात करेंगे तो वीडियो के साथ बने रहें और अगर आप डीटर प्लेस भी के किसी भी की एक्जाम की प्रेपरेशन कर रहे हैं तो प्रीवीशियर्स कोशन फिपर मोग टेस्ट इवन स्पेशल के भी नोड्स हमारे पास एवेलेबल हैं हैं यह सारे चीज़े आप हमारे साथ जुड के ले सकते हैं और एक 300 पीच की मंतली फीच के राउन में और हमारे एप पे मो कर लीची वीडियो देख के आते तो एक स्पेशल डिस्काउंट भी आप लोगों को दिया जाएगा तो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए टॉपिक की जो बात करते हैं में बात करते हैं तो साथियों एक मैटर आपको पता होगा एज रिलेक्सिशन उसको ल तो मतलब एज रिलेक्सिशन है सभी को एक बार एज रिलेक्सिशन मिलना चाहिए और इसके रिगार्डिंग ट्वीटर पे भी बहुत सारे साथ ही अपने लेवल से जितना प्रियास हो रहा है वो कर रहे हैं लेकिन जो हम बात करें मेल कैंडिडेट्स उनके लिए भी हमने जो प्यार्टी वाले हैं वो जुड़ सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है टेलेग्राम का भी और वर्ट्व ग्रूप का भी तो प्यार्टी वाले वर्ट्व ग्रूप में जुड़ सकते हैं और जो अधर कैंडिडेट्स हैं वो टेलेग्राम में जुड़ सकते और इसके बाद हम male candidates के लिए भी आवाज उठा रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ हम female के लिए काम कर रहे हैं, male candidates के लिए हम काम कर रहे हैं, अब इसके बाद बात आती कि जो female candidates हैं, तो उनके लिए कल बात हुई थी, advocate असुख अगरवाल सर के बेटे अनुज अगरवाल सर से, तो उन्होंने जो case देखा, और उसके बाद उस case लड़ने के लिए तयार हुए, और बड़े अच्छे से उन्होंने उस case को समझा, तो यहां पर मांग यह हैं कि सबसे पहले उन्हें मौका दिया जाए, exam में बैठने के लिए, form fill करने के लिए मौका दिया जाए, क्योंकि अ आप उस case को सबसे पहले मैं बोल रहा हूं, या परदीप सर बोल रहे हैं, या इसके बाद कोई और बोल रहे हैं, क्योंकि देखो क्या होता है, मैंने जो चीजे देखी हैं, गुरुप में वो क्या हो रहा है, अपने आपको चोधरी समझने वाली बात है जादा हो रही है, तो आपको मैंने जो बात करी थी अकरवाल सर से, और तो यहाँ पर बात यह आती है कि आप किसी के बहकावे में नहीं आए, देखो हाला कि मुझे नहीं पता किसका कितना फायदा है, किसका कितना नुक्सान है, लेकिन आप किसी के बहकावे में मिम्मत आए, क्योंकि यह अपने मर्जी के मालिक है और आपको शहीं लगे आपको जो अनुझ अगरवाल सर हैं उँसे बात करिये उसके बाद जो केस लड़कों चे बात करी, आपने कोसर्ण पूछिए और जब आपको लगे, जब आपको लगे कि हाँ, ये सही है मेरे लिए, तो ही आप केस के लिए आगया हैं, क्योंकि कल को ये ना हो कि हर्भीर सर ने कहा, पर्डीप सर ने कहा या किसी और टीम के मेंबर ने कहा, या जो ग्रूप्स के चौधरी बने हुए उनों ने कहा नहीं गलब आप सबसे पहले हुआ बात करिए और जब आपको बिल्कुल लगे कि हाँ ये सही है हमारे लिए और मैं सभी से यही कह रहा हुँ ने को हम लोग आपके लिए काम कर रहे हैं निश्वार भाव से हम लोग आ उनको डारिक दें अगर बीच में कोई भी गुरूप में कोई पैसे ले रहा है कुछ भी ऐसा क्योंकि ये चीज़े मेरे सामने भी आई थी कि गुरूप में पैसे इखटे कर रहे हैं ये कर रहे हला कि हमारे टीम ऐसा नहीं कर लिए तो वह गलत है उस चीज के हम कोई जिम् और आप मुझसे बात कर लिजिए जो स्क्रीन पर दियुए नंबर पर बात कर लिजिए जो भी वुमैन केस में जुड़ना चाहती है और मुझसे बात कर लिजिए उसके बाद मैं एवोकेट सर का नंबर दे दूँँ आप उनसे फिर बात करिए अपने कोशन रखिए कि सर यह जो केस है हमारा यह मैंटर है और अगर उनको लगेगा कि हाँ आपको केस में एड करना चाहिए क्योंकि मेरे पास क्या है बहुत सारे गुरूप से लोग जुड़े हुए हैं तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि हमारे गुरूप में बच्चों को भीज देजी हमारे हाला कि मैंने देखो गुरूप में तो बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं वीडियो भी डालते रहते हैं लेकिन अब क्या करना आपको आप बात करें और उसके बाद जो यह चोधरा चली होई है उसके चक्कर में ना पढ़के अपना सीधा देखें ठीक है क्योंकि यह चीजे पड़ी पॉलिटिक्स बाजी क्रियेट करती हैं तो मेरे हिसाब से यह सब चीजे सही नहीं हैं हाला कि बहुत सारे लोग हैं जो निश्वार्थ भाव से काम भी कर रहे हैं जिनमें एक रोहित सर्वी हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं आप रोगों के लिए तो ऐस अपना काम छोड़के वो आप लोगों के लिए काम कर रहily है और अगर कुछ भी काम कर रहे है तो उसमें हम सबसे पहले उसकी कम्या देखेंगे कि यह काम क्यों कर रहे हैं इसने यह काम क्यों किया रास्ते में कूड़ा पड़ा हुआ है एक चुप निकल गया और एक उसे तो दूसरा लोग क्या कह रहे है कि बही एक कूड़ा उठा के लेके क्यों गया यह पॉपॉलर्टी चाहता है यह चाहता है कि लोग इसके तारिफ करें अरे भाई अच्छी काम में तारिफ मिल रही है तो अच्छी बात है चलो ज्यादा कुछ नहीं कहा हुआ मैं जो मैं आप आपको बताना चाहता हूँ पी आर्टी वाले तो गुरूप में जुड़ जाए और इसके बाद जो वोमेन कैंडिडेट्स हैं वो मेरे पास मैसेज कर लीजी मैं जो एड्वोकेट्सर हैं उनका नंबर दे दूँ आप उनसे परसनली बात करिए किसी के जहासे में मत आये कि किसी को परसनली पैसे मत दीजिए यह ध्यान रगे और इसके बाद मैं यह भी नहीं कह रहा कि आप उन एड्वोकेट्सर से कराईए आपको जहां भी अच्छा लगे आप उनसे बात करेंगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप करिए ठीक है तो यही मैं कहना चाहता हार जीत कुछ भी रिजल्ट हो सकता है यह नहीं कि पर्दीप शर ने कहा हार ने कहा हार जीत कुछ भी हो चकती है लेकिन अपने हलं के लिए लड़ना तो चाहिए और मैं रिएली बताओं मैं वोमेन जो कंडिडिट्स हैं उनकी जज़्बे को मैं सलाम करता हूँ कोविड टाइम में भी वो एलजी हाउस पर गई मेहनत कर रहे हैं और मुझे लगता है कि देखो अगर कुछ अलग हुआ या मतलव हम हलाकि नेगेटिव भी सोच के चलें लेकिन मेरे हिसाब से जो केस है आप लोगों के फेवर में चांसिज है जा सकता है और देखो और जो एड़ोकीट सर है उनसे आप बात कर सकते हैं चलो थेंक यू बहुत बहुत दनेवाद जैंगे